नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Tech Studio में। तो दोस्तों, प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल में टीचर का सपना देख रहे उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी का दिन है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, जिसे हम कहते हैं central board of secondary education cbse, और Uttar Pradesh basic education board UPBEB ने CTET और UPTET का notification जारी कर दिया है, जहां पे CTET का एग्जामिनेशन निर्धारित किया गया है वो होगा 16 दिसंबर से लेके 13 जनवरी के बीच में। वहीं UPTET का एग्जामिनेशन डिसाइडेड किया गया है 28 नवंबर को आयोजित कराने का। इसके लिए UPTET का जो notification है वो 4 अक्टूबर को आने वाला है और ऑनलाइन जो सबमिशन होंगे फॉर्म के वो 7 अक्टूबर को विंडो खुलेगी और 25 अक्टूबर तक आप ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर सकते हैं और 26 अक्टूबर तक आप उसकी फीस जमा कर सकते हैं। ये UPTET के एग्जाम के लिए। वहीं CTET के एग्जाम के लिए ये जो है वो 19 अक्टूबर से 19 अक्टूबर से ये विंडो स्टार्ट होगी और फुल अक्टूबर तक इसके आवेदन भरे जा सकते हैं। जहां UPTET का जो एडमिट कार्ड है उसका जो डेट उनने अनाउंस किया है वो है 17 नवंबर से एडमिट कार्ड लागू, आप डाउनलोड कर सकते हैं और 28 नवंबर को दो शिफ्ट्स में एग्जामिनेशन होगा। पहली शिफ्ट होगी प्राइमरी स्कूल के टीचर के लिए और दूसरी शिफ्ट होगी जूनियर हाई स्कूल के टीचर के लिए, जिसका ड्यूरेशन है मीन्स मॉर्निंग का 9 से चलेगा 12:30 और दूसरा जो एग्जामिनेशन होगा वो 2:30 से लेके 5 तक होगा UPTET का। अब ये क्वेश्चन आता है पार्टिकुलरली इनमें डिफरेंस क्या है, CTET किस लिए होता है और UPTET किसके लिए होता है। बहुत सारे जो उम्मीदवार हैं वो कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सा एग्जाम हमारे लिए बेस्ट होगा। तो जब CTET की बात करते हैं तो CTET का नाम ही है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। तो CTET अगर आप पास करते हो तो उससे आप सेंट्रल स्कूल स्कूलों पार्टिकुलरली kendriya vidyalaya संगठन, navodaya vidyalaya संगठन और आर्मी स्कूलों पार्टिकुलरली, और इसके अलावा तुम्हारा ERDO से जो रिलेटेड जो स्कूल है, ERDO को हम बोलते हैं education research and development organisation से संबंधित जितने भी सेंट्रल स्कूल हैं उनमें आप अप्लाई कर सकते हो। तो CTET का एग्जाम पास करना एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है सेंट्रल स्कूलों में पढ़ाने का, जिसमें navodaya vidyalaya संगठन आ गए, kendriya vidyalaya संगठन आ गए, ERDO के कॉलेज आ गए, आर्मी स्कूल आ गए। इसके अलावा CTET का जो सर्टिफिकेट है वो कुछ राज्यों में, कुछ सिलेक्टेड राज्यों और यूनियन टेरिटरी के स्कूलों के टीचर की वैकेंसी में भी अप्लीकेबल है। वहीं अगर UPTET की बात करें, वो Uttar Pradesh teacher eligibility test है, तो उत्तर प्रदेश के जितने भी प्राइमरी और जूनियर हाई स्कूल के स्कूल्स हैं उनमें अगर कोई वैकेंसी निकलती है तो उसके लिए यूपी टेट का सर्टिफिकेट वैलिड रहेगा। जहाँ तक वैलिडिटी की बात है तो पिछले साल तक अप टू द UPTET 2020 इसकी वैलिडिटी कुछ टाइम के लिए होती थी। अब बट अब बहुत राहत की बात है कि अब इस सर्टिफिकेट की वैलिडिटी लाइफ टाइम रहेगी। अगर एक बार आप कुछ अच्छे नंबरों से इसको पास कर लेते हैं तो अगर इस साल कोई वैकेंसी नहीं निकलती है तो अगले साल अगर वैकेंसी आएगी तो उसमें भी आप इसको यूटिलाइज कर सकते हैं। अब आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि CTET एग्जामिनेशन एक यूनिवर्सल एग्जामिनेशन है, इसको अगर पास कर लेते हो तो उससे kendriya vidyalaya संगठन जैसे केंद्रीय जितने भी स्कूल हैं, सेंट्रल स्कूल हैं, उनमें पढ़ाने के साथ साथ आप स्टेट स्कूल्स में भी अप्लाई कर सकते हैं। वहीं यूपी टेट अगर आप पास करोगे तो उत्तर प्रदेश के ही प्राइमरी या जूनियर लेवल के स्कूलों में अगर वैकेंसी आती है तो आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। तो वहीं खुशखबरी की बात यह है कि करंट गवर्नमेंट जो उत्तर प्रदेश में है उसने डिसाइड किया है कि इक्यावन हज़ार वैकेंसी अभी फिलअप करने का बेस्ड ऑन यूपी टेट 2021। तो जो भी लोग इसमें अच्छे नंबर से पास होंगे यूपी टेट में, एज वेल एज कुछ CTET के अच्छे स्कोर्स होंगे, वो इक्यावन हज़ार जो वैकेंसी आने वाली है टीचर की उसमें भर लिए जाएँगे। तो, तो दोस्तों अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आप अगर टेट लिखने जा रहे हैं तो रिगरस तैयारी कीजिए, बढ़िया कोचिंग सेंटर को ज्वाइन कीजिए, वहाँ से प्रॉपर तरीके से इसकी तैयारी कीजिए और फिर इसका एग्जाम लिखिए, क्योंकि ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इक्यावन हज़ार वैकेंसीज आने वाली हैं यूपी में। अगर आप CTET लिखते हो तो kendriya vidyalaya संगठन, navodaya vidyalaya संगठन और इरडे, इरडो और आर्मी स्कूलों में बहुत सारी वैकेंसीज आती रहती हैं जहां पे आप अप्लाई कर सकते हो और, और मतलब सेंट्रल टीचर बन सकते हो। और वहीं यूपी टेट अपने सरकारी स्कूलों में राइट जूनियर और प्राइमरी लेवल पे आप अप्लाई कर सकते हो। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा CTET और UPTET में एक्चुअली बेसिक डिफरेंस क्या है। बेसिक डिफरेंस है कि CTET अप्लीकेबल होता है केंद्रीय विद्यालयों, उसके अलावा स्टेट, कुछ स्टेट में वो अप्लीकेबल है, कुछ में नहीं है। बट यूनियन टेरिटरी जितनी भी हैं उनमें आप डायरेक्ट कोई भी टीचर की वैकेंसी आती है तो उसमें भरकर आप you know उसको ग्रेब कर सकते हो अपॉर्चुनिटी को। तो ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है ये सर्टिफिकेट होना, तो ये केवल मिनिमम रिक्वायरमेंट है आपको शॉर्टलिस्ट करने की। उसके बाद उन कुछ विद्यालय पर्सनल इंटरव्यू के द्वारा लोगों को लेते हैं, कुछ विद्यालय जस्ट इसी सर्टिफिकेट के बेस पर प्लस आपके जो मार्क्स हैं अप टू ग्रेजुएशन उसकी परसेंटेज के हिसाब से आपको सिलेक्शन दे देते हैं। बट अब जैसे कि number of candidates are more और number of candidates who are passing this certificates are more, तो कट ऑफ तो ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा आ, आ, मतलब हाई आएगा। तो इतना इजी नहीं है कि लो एवरेज और above just near by average people के लिए कुछ valid valid score they can get, but the cutoff mark, right, which is required to get, uh, shortlisted in this, uh, you know particularly, uh, recruitment will be slightly higher. तो मेरा एडवाइस इस लेवल पर ये रहेगा कि आप अभी से ही इसकी प्रिपरेशन में लग जाइए। अगर आप कोई कोचिंग ज्वाइन नहीं कर सकते हैं तो ऑनलाइन बहुत सारी यू नो मटेरियल अवेलेबल है, आइदर आप यूट्यूब में यू नो देख सकते हो, और मैं भी एक सीरीज बनाने वाला हूँ यूपी टेट और CTET एग्जामिनेशन के लिए, आप मेरे चैनल पे भी ये मटेरियल प्राप्त कर सकते हो। इसके अलावा बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज हैं जहाँ पे आप मॉक टेस्ट दे सकते हो, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर भी रिफर कर सकते हो, उनके सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं, और साथ में और भी एक्स्ट्रा मटेरियल है जिसको आप रिफर कर सकते हो। अगर आपके पास में नियरेस्ट कोई बेटर कोचिंग सेंटर है तो अभी से ही ज्वाइन कर लीजिए और उसकी तैयारी में लग जाइए। कोई टाइम ड्यूरेशन बहुत ही कम है, अक्टूबर ऑलरेडी लग चुका है, तो आपके हाथ में in hand only one and half month, total मिला के 90 डेज हैं, सॉरी नॉट 90 डेज, 30 प्लस 20 50 डेज हैं। 50 डेज में आपको सारी चीज़ें यू नो रिवाइज करनी है, एनसीईआरटी की बुक्स भी पढ़नी है। इतना सब करने के बाद अपने आप को प्रिपेयर करना है आने वाले जो एग्जामिनेशन है नवंबर में यूपी टेट और वहीं दिसंबर और जनवरी के बीच में अपना CTET एग्जामिनेशन है, तो इन दोनों पे फोकस करना है। बेटर स्कोर के लिए बेटर प्रिपरेशन होना बहुत ज़रूरी है, और इतने 50 डेज के ड्यूरेशन के दौरान आप सब कुछ भूल जाइए, मोबाइल फ़ोन यूज़ करना छोड़ दीजिए, कंप्लीटली कट ऑफ हो जाइए दुनिया से, और just and just focus on the study if you are really aiming to become a teacher in this kind of organizations, right, either central or state level. तो बेटर आप बुक्स खरीद लीजिए, बुक्स के साथ साथ ऑनलाइन रिसोर्सेज का यूज कीजिए। बहुत सारे ऑनलाइन रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, पार्टिकुलरली प्रिपेयरिंग फॉर UPTET और CTET. Material is freely available, you can search and get the PDF copies, और उसके थ्रू जाइए, प्रॉपर तरीके से प्लान कीजिए कि कितना मटेरियल हमको पहले करना है और कौन सा मटेरियल ऐसा है जो फास्ट तरीके से हम पढ़ सकते हैं, इजी वे में विद इन 2 और 3 डेज में आप उसको कवर कर सकते हैं। ज़्यादातर जो टाइम लगता है वो मैथमेटिकल पोर्शन है जो उस पर लगेगा, तो उसको पहले रखिए। फिर जो रटने वाला सिस्टम है जैसे कि करंट अफेयर, जी के वगैरह कुछ क्वेश्चन आते हैं, तो वो पूरा रटने वाला सिस्टम हो गया। रटने वाला सिस्टम आप लास्ट के लिए रख सकते हो, जिसके लिए hardly 1 week will be sufficient. तो इनिशियल जो 30 डेज हैं वो जस्ट बेसिक फंडामेंटल क्लियर करने के लिए लगाइए, एनसीईआरटी की बुक उठाइए, उसको थरोली पढ़ना स्टार्ट कीजिए।
थोड़ी पढ़िए और आपने माइलस्टोन बनाइए कि within five days I will be covering this sub this subject and within next five days I will be covering this subject. ऐसे करके आप टारगेट बनाइए। पहले एक बार थ्रू जाइए थरोली, देन लास्ट जो ट्वेंटी डेज रहते हैं वो फास्ट रिवीजन होना चाहिए चीज़ों का, प्लस पैरेलली मॉक टेस्ट बहुत ज़रूरी है। कम से कम आपको दस से लेकर बारह मॉक टेस्ट देने चाहिए बिफोर अपियरिंग फॉर CTET और UPTET examination to get some confidence. तो अगर आपको कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है तो आपको ये मॉक टेस्ट बहुत ही ज़्यादा यू नो हेल्पफुल रहेंगे। बहुत सारे फ्रीली यू नो वेबसाइट पे मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं, सरकारी नौकरी या फिर जॉबरिया, बहुत सारे यू नो प्लेटफॉर्म हैं जो फ्री में आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड करते हैं। जाके वहाँ पे अटेंड कीजिए, अपना लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग चेक कीजिए कितना आपने पढ़ा और over the period of time आप कितना मतलब प्रोड्यूस कर पाते हो, उसको कहाँ पे कमी है, वेदर एग्जाम अटेंड करने में टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पा रहे हो, वो सारी चीज़ें मतलब क्लियर हो जाएंगी अगर आप मिला के दस या बारह मॉक टेस्ट देते हो तो स्पीड अप भी हो जाएगा। और जब आप एंड सेमेस्टर जो एंड में आप फाइनल एग्जाम दोगे तो टाइम मैनेजमेंट भी अच्छा रहेगा, अच्छे पूरा प्रॉपर टाइमिंग में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप अटेंड कर सकते हो। तो मैं सबको यही एडवाइस दूंगा कि टाइम बहुत कम है, स्टार्ट कर दो अपनी प्रिपरेशन। नोटिफिकेशन जल्द ही आएगा UPTET का चार अक्टूबर को। cbse जो तुम्हारा CTET वाला है वो ऑलरेडी नोटिफिकेशन दे चुके हैं और उनका प्रोसेस भी स्टार्ट हो चुका है। डेट आपको पता है, इस डेट को एग्जामिनेशन होना है। तो फुल टोटल मिला के फिफ्टी डेज और for CTET you can say around two months, तो सिक्सटी डेज हैं आपके पास, टेन एक्स्ट्रा डेज मिलेंगे। तो आप प्रिपेयर कीजिए, बेहतर बुक पकड़िए, बेहतर वेबसाइट सर्च कीजिए जहाँ पे मटेरियल अवेलेबल है, उस मटेरियल को अपनी ड्राइव में रखिए for the easy you know access, क्योंकि एवरी टाइम आप इंटरनेट एक्सेस नहीं कर सकते हैं, उसको पीडीएफ कॉपी में रखिए फोल्डर में। सबसे पहले एनसीईआरटी की बुक लेके पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, उसके बाद आप ऑनलाइन रिसोर्सेज के लिए भागिए डिफरेंट सोर्सेज से। फिर मॉक टेस्ट आपको स्टार्ट करने हैं after thirty days of preparing it. So all the best guys, and I wish you all a good success to get a one seat और one job seat in the teaching field. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता हूं अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय भारत, वंदे मातरम।